साहिब, मैं आपको बच्चा दे सकती है।
पागल तो ना हो गई शांता।
साहिब, मेरे से आपका दुख नहीं देखा जाता। मैं आपको बच्चा देगी।
शांता, मुझे लगता है तू पागल हो गई, जाके अपना इलाज करवा क्या।
बस कीजिए, आपको बच्चा चाहिए ना, मैं देगी आपको बच्चा।
अरे शांता, तुझे पता है ना मैं शादीशुदा हूँ और तू ऐसी बात कर रही है मेरे साथ।
साहिब, मुझे पता है अच्छे से कि आप शादीशुदा हो, पर साहिब इसमें आपका भी भला होएगा और मेरा भी, आपका भी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगा, मेरा भी।
इससे प्रॉब्लम कैसे खत्म होगा? इससे तो बल्कि प्रॉब्लम बढ़ेगी और।
साहिब, आपको बच्चा चाहिए कि नहीं चाहिए?
शांता, मुझे नहीं चाहिए ऐसा बच्चा इस तरीके से।
साहिब देखिए, मेरे को आपका दुख नहीं देखा जाता। आप मेरे को यहाँ काम करते करते पूरा दो साल हो गया है, सब आपसे बोलते रहते हैं कि आपके पास बच्चा नहीं है, बच्चा नहीं है, तो मैं आपको बच्चा देगी।
शांता देखो, ऐसा मत करो, इससे ना काफ़ी प्रॉब्लम बढ़ जाएगी मेरे घर में, मेरे फैमिली में कलेश हो जाएगा, समझी? तुझे अगर पैसे वैसे चाहिए, तेरी कोई प्रॉब्लम्स है तो मुझे बता सकती है तू, मैं वैसे ही तुझे पैसे दे दूंगा।
साहिब, मैं ऐसी नहीं हूँ, दो साल से काम कर रही हूँ ना यहाँ पे, मैं आपका दुख नहीं देख सकती, इस वजह से बच्चा दे रही हूँ, मेरे को पैसा नहीं चाहिए।
अरे शांता, क्यों नहीं समझ रही है तू? अगर तेरी मेम साहब को पता चल गया ना तो पूरी जिंदगी खराब हो जाएगी मेरी।
साहब, मेम साहब को मत बताना ना कि बच्चा मैंने दिया है, और कहीं से बोल देना।
देखो शांता, जो तुम सोच रहे हो ना ऐसा नहीं हो सकता है, समझी ना?
कैसी बात कर रहे हो, आपको चिंता करने का कोई जरूरत नहीं है, मैं हूँ ना, आपको बच्चा देगी। और
शांता, ये ले पैसे पकड़, जाओ अपना इलाज कराओ और यहाँ आने की जरूरत नहीं है अब।
साहिब, आप ऐसा मत कहिए, मेरे से आपका दुख नहीं देखा जाता।
चाचा जी, आप ये सब क्या कर रहे हो? और तुम चाचा के साथ क्या कर रही हो?
कुछ नहीं साहिब, मैं कुछ नहीं कर रही थी।
अरे ऐसा कुछ, अरे ऐसा कुछ ना हो रहा है, तुम्हें गलत फहमी हो रही है। जाओ शांता, तुम जाओ।
शांता कहीं नहीं जाएगी। और ये आपने इतने सारे पैसे क्यों दिए? किस बात के दिए?
अरे उसके तीन चार महीने की सैलरी पेंडिंग थी, वो दे दी भाई।
आज तक चाची को तो नहीं दिए, मुझे तो नहीं दिए इतने पैसे, जो इसको दे रहे हो इतने पैसे।
अरे भाई मेरे, मैं क्या बताऊं तुझे अब।
चाचा आप सब कुछ सच सच बता दो, वरना मैं चाची को जाके सब बोल दूंगा कि आपको और इस काम वाली का लफड़ा चल रहा है।
अबे पागल तो ना हो गया तू?
साहिब प्लीज ऐसा मत करना, मैं आपके सब बताएगी। ए साहिब बताओ ना, मैं आपको बच्चा देने की बात कर रही थी।
बच्चा? चाचा जी आप इसके साथ इसी दिन के लिए आपने मुझे गोद लिया था। पहले सुना मैं, मैं इस काम वाली को, ए, तू हमारे घर में आग लगाने आई है।
साहिब, साहिब आप ठीक हो?
चाचा जी।
साहिब आप ठीक हो ना?
ये, ये सब तेरी वजह से हो रहा है। चाचा जी क्या हुआ?
नहीं साहब, मैंने कुछ नहीं किया। साहिब आप ठीक तो हो ना?
तू सच सच बता दे, तूने मेरे चाचा के साथ क्या किया है और तू क्या करने वाली थी?
देखिए प्लीज़ मेरे को माफ़ कर दीजिए। आप जैसा सोच रहे हैं ऐसा कुछ भी नहीं है। ये पैसे मैं नहीं मांग रही थी, साहब खुद दे रहे थे। देखिए, ये पैसे भी आप रख लीजिए। मेरे को ये पैसा नहीं चाहिए। देखिए, मैं आपको सब कुछ सच सच बताती है।
जल्दी बता, वरना ना चाची को बुला के लाऊँगा और फिर देख वो तेरी क्या हालत करेंगी।
अरे पागल हो गया क्या? ऐसे काम मत कर, पहले उसकी बात सुन ले तू।
चाचा जी आप, हमने तुझे इसलिए घर में रखा था कि तू आज हमें ये दिन दिखाएगी, हैं? तुझे तो मैं नहीं छोड़ूँगा। तू चल पुलिस के पास चल।
साहब, मैं बताते रहिए।
बोल, जल्दी बोल जो बोलना है।
साहब, मेरे पास एक बच्चा है। मेरे रिश्तेदार वो मेरे को दे के चले गए। मेरे को नहीं पता कहाँ चले गए और उस बच्चे को मैं नहीं पाल पा रही। तो मेरे को पता था कि साहब को बच्चे का ज़रूरत है तो मैं बस वही देना चाहती थी। साहब, मेरा कोई गलत इरादा नहीं था।
अच्छा तो अब झूठी कहानी भी बना रही है।
नहीं साहब, मैं सच बोल रही है। मेरे पास सच में एक बच्चा है।
तो वो सब क्या था जो मैंने सब कुछ सामने देखा अपनी आंखों से?
साहब, वो गलत नहीं था, मैं बस सबको सहानुभूति देने के लिए थोड़ा सा कंधे पे सिर रखी थी ताकि साहब मेरी बात मान जाए और उस बच्चे को अपना ले। मेरे से उसका लालन पोषण नहीं हो रहा था, इस वजह से मैं आपको देना चाह रही हूँ।
चाचा जी, ये सच बोल रही है?
शांता, क्या तुम सच कह रही हो?
जी साहब।
देखो कहीं कुछ और तो ना सोच रही हो ना शांता?
साहब, मैं कुछ और क्यों सोचूंगी? मेरे को यहाँ पे दो साल हो गया काम करते, अभी तक कोई शिकायत मिली है? आपने मेरे को खाने के लिए दिया, रहने के लिए दिया, तो मैं आपके लिए इतना नहीं कर सकती। उसके चलते मैडम से मेरा बात करने का हिम्मत नहीं हुआ, इसी वजह से मेरे को लगा आपसे बात करना सही होगा। साहब, मैं गलत नहीं है। अगर फिर भी आप लोगों को लगता है कि मैं गलत हूँ तो आप मेरे को पुलिस के हवाले कर सकते हैं साहब।
नहीं नहीं शांता, हम किसी पुलिस वुलिस को नहीं बुलाएंगे। अरे तुम तो हमारे लिए अच्छा सोच रही हो, तुम ले आओ बच्चों को, मैं पालूंगा उसे।
शुक्रिया साहब, आपने उस बच्चे को अपनाया, लेकिन आपने मेरे बारे में जो भी सोचा बहुत गलत था। अरे मैं तो आपकी बेटी की उम्र की हूँ और आपने मेरे बारे में ये सब सोचा। साहब, मैं गरीब ज़रूर हूँ पर इज्जतदार हूँ।
देखो शांता, हमसे गलती हो गई तुम्हें समझने में।
मुझे माफ़ कर देना, मैंने तुम्हें गलत समझा।
कोई बात नहीं साहब, वैसे भी समाज में हम लोगों को कोई सही कहाँ ही समझता है। मैं बच्चा लेके आती है।
अच्छा सुनो, ये पैसे तुम ही रख लो, तुम्हारे काम आएंगे। और आज के बाद ना तुम्हें किसी से भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। हम तुम्हारे साथ हैं और इस बच्चे को भी हम ज़रूर अपनाएंगे।
शुक्रिया साहब।